जहीं साथ यो सुबा के सारे 8 बज चुक है जैसे कि आप सभी को पता है हर सुबा सारे 8 बज दा आर्मी क्लासे जुरूप चले पर लाइफ क्लास होता है तो आज का लाइफ क्लास होगा हूँ इंडियन आर्मी जी डी का ओरिजिनल कोशन पेपर होगा जो की 2013 साल का होगा तो आज का वीडियो बहुत इस्तंदार होगा वीडियो को पूरा देखिएगा आप लोगों से लास्ट में कोश्चन भी पूछा जाएगा तो बहुत है तो इस पूचन का राइट एंसर जो पूचन नमबर यानिकी जो छिपकिली बता है उनका एक दम राइट है जो है उपने प इस पूचन का राइट एंसर जो होगा वो अपसा नमबर सी होगा तो बहेंगे चार नमबर कोशन के और चार नमबर कोशन आप लोगों से पूचा है इस पूचन का राइट एंसर जो होगा वो अपसा नमबर कोशन आप लोगों से पूचा है चीप जश्टिक और इंडिया इज एपोंडेट बाई यानिकी भारत के मुख ने अधिस की न्युक्ती किसके द्वारा की जाती है कोशन बहुत यच्छा है तो इसका राइट एंस जल्दी से बताईगा तो इस कोशन का राइट एंसर जो होगा वो अपसा नमबर जो भी यानिकी प्रेसिडेंट बता है उनका एकदम राइट है तो बनाएंगे छे नमबर कोशन के और छे नमबर कोशन भी अच्छा कोशन पूचा है On Which Day Is Who मैं Right Day अब्ज़र रहने की मानौ अधिकार दिवस किस दिन को मनाए जाता है आप लोगों को इसका राइट एंसर बताना है तो मानौ अधिकार दिवस जो मनाए जाता है वो 10 दिसंबर को मनाए जाता है यनिकी इस कोशन का जो राइट एंसर होगा वो अपसा नमबर ज जो मनाया जाता है वो 8 March को मनाया जाता है इसको भी ध्यान में रख लीजिएगा तो बरहेंगे 7 नमबर कोचन की और 7 नमबर कोचन आप लोगों से पूछा है कि सरकार की 8 वी पंच वर्सिय योजना की आधी क्या थी आप लोगों को बतरा है जल्दी से इसका राइट आंसर बताएगा तो सरकार की 8 वी पंच वर्सिय योजना की जो अवदी थी वह 1992 से 1997 के 20 थी यानिकि इस कोचन का जो राइट अंसर होगा वो अपसन नमबर C होगा तो बरहेंगे 8 नमबर कोचन की और 8 नमबर कोचन पूछा है इसका राइट आंसर बताना है तो बहुत यचा है जल्दी से इसका राइट आंसर बताएगा तो इंडिया वी इन्स फ्रीडम के जो लेकक है वो मोलावना अबूल क्लाम अजजाद है यानिकि इस कोचन का जो राइट अंसर होगा वो अपसन नमबर जो C बता है उनका एक दम राइट है तो बहुत नमबर कोचन की और 10 नमबर कोचन आप लोगों से पूछा है इस कोचन का जो राइट अंसर बता है उनका एक दम राइट है आप लोगों को इसकी नमबर कोचन आप लोगों से पूछा है इन दा उनाइटेड नेशन हाउ मेनी कंट्रीज है विंगिभेन विट्टोग पावर्स याने कि सन्युक तराष्ट में कितने देशों को विट्टोग पावर्स परदान किया गया है आप लोगों को बताना है सबस्क्राइब विट्टोग पावर्स परदान के विट्टोग पावर्स विट्टोग पावर्स परदानी तो बैंकों कि जो जानी ओंड राजदानी आप लोगों को बताना है तो बैंकों की जो रोधानियों थैलेंड की राधानियों नहीं कि इस कोचन का राइट अंसर जो होगा वो अक्षान नंबर B होगा तो बरहेंगे 15 नंबर कोचन के और 15 नंबर कोचन आप लोगों से पूछा गया है इस कोचन का राइट अंसर जो होगा वो अक्षान नंबर C होगा अगर आप से पूछ ले जाए कि RIMC कहा परिस्तित होता है तो RIMC जो होता है वो देहरा दून में ही होता है इसको द्यान में रख ली जाएगा तो इसी खतनत आप लोगों का General Orange का प्रस्ट समाप दूआ अब बढ़ेंगे General Size के तरफ तो General Size का 16 नंबर का कोचन आप लोगों से पूछा है What is the unit of current यानि की current की E-Kai किया है आप लोगों को बतना है तो current की E-Kai जो होता है वो MPR होता है यानि कि इस कोचन का जो राइट अंसर होगा वो अप्सन नंबर C होगा तो बढ़ेंगे 17 नंबर कोचन के और 17 नंबर कोचन आप लोगों से पूछा गया है which vitamin is destroyed by heating यानि कि कौन सा vitamin जो है वो गर्म करने पर नस्ठ हो या ता आप लोगों को बतना है तो जल्दी से इसका राइट एंसर बताएगा तो vitamin C जो है वो गर्म करने पर नस्ठ हो जाता है बढ़ते 18 नंबर कोचन के और 18 नंबर कोचन बोलने से पहले आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप न भी सब वीडियो को लाइक ने किया तो प्लीज मेरे दोस्त जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिगा तो से पूचन का जो राइट होगा जो एक नंबर डियाने के रियोता है वो मनुस में आंभ फंगल रोग्य। इसको द्यान में रख लीजियागा तो बरहेंगे 19 नंबर कोचन के और 19 नंबर कोचन पूछा है sound energy is converted into electoral energy by यानि कि ध्वानी उर्जा द्वारा विधूत उर्जा में परवीर्तित किया जाता है तो द्वानी उर्जा को विधूत उर्जा में परवीर्तित किया जाता है वो माइक्रोफोन किया जाता है यानि कि इस कोचन का राइट अंसर बतना है तो सबसे कठोड़ पदार जो होता है वो ही रा होता है यानि कि इस कोचन का राइट अंसर जो और उर्जा होता है अगर एक मन ने जी देखिए कोचन पूचा है कि बंदूक से फायर करते हैं तो बलीप्री दिएसा में काम करता है कि लोग बताना है कि Newton का कौन से नियम के कारण ऐसा होता है तो इस question का जो राइट इंसर जोगा को option number B हो गया दिसके नियूटन का तीसरा नियम के कारण हम जो बंदूख से गोली चलाते है तो ओ पीछे की दखका देता है और कुछा है एक इलेक्त्रों किसका बना होता है आप लोगों को बतना है एक टेसे नंबर पूचा है इस नंबर पूचा है तो इस question का right answer जो होगा वो option number जो DNA की vitamin B बता है उनका एक अदम right है तो बढ़ेंगे 24 number question की और 24 number question पूछा है Newton has given law of motion जैनि कि Newton ने कितने नियम मतलगती का कितना नियम देहा आप लोग को बताना है तो Newton द्वारा को जाएगा गती का जो नियम है तो बढ़ेंगे 25 number question की और 25 number question पूछा है तो बढ़ेंगे 26 number question की और 26 number question पूछा है तो मानोत वचा का रंग किसके द्वारा निर्मित होता है आप लोग को बताना है तो मानोत वचा का जो रंग निर्मित होता है उम्मेलालील के कारण होता है यनिकि इस question का right answer जो होगा वो option number D होगा 27 number question की और 27 number question बोलने से पहले आप से request करता हूँ आप लोग आपका एक महीना भी time नहीं बचा है मेरे भाई तो आप लोग पूरा फोकस कर दो study पर अपने से जितना study हो सकता है अपने से ही करो मेरे भाई तो देखिए अगर 27 number question बोलने के पानी का formula क्या होता है आप लोग को बता रहे तो पानी का formula जो होता है वो S2O होता है यनिकि इस question का right answer जो होगा वो option number B होगा तो बनेगे 29 number question के और 29 number question पूछा है गुनसुत्र का दोरा और निमी लिखित में से किसके दोरान होता है question बहुत यचा है जल्दी से इस question का right answer बताएगा तो इस question का right answer जो होगा वो option number C होता है यनिकि गुनसुत्रों का दोराव जो होता है और आई वो फ्लेविन होता है यनिकि इस question का right answer जो में दोस्तों के option number C बता है उनका एकदम right है तो हो कि आप लोग का original question paper का test आप लोग को पूरा इमनदारी के साथ बताना है कि आपका इस test paper में कितना सहीवाब आप लोगों से एक last question भी पूछा जागा जिसका भी comment box में आप लोगों को answer बताना है तो आप लोगों से पूछा गया है